Hello everyone, I welcome in this video. आज हम लोग देखेंगे chapter 8 properties of water. Okay, और ये video lesson third video lesson है इस चैप्टर का। इसके पहले हम लोगों ने वीडियो लेसन 1 और वीडियो लेसन 2 देख लिया था इस चैप्टर के ऊपर। ओके, और फर्स्ट वीडियो लेसन में हम लोगों ने सीख लिया था soluble substances क्या होते हैं। ओके, और कौन-कौन से ऐसे Substances हैं जो वाटर में Soluble हैं और कौन ऐसे हैं जो Insoluble हैं, और इसके साथ ही solute क्या होते हैं, solvent क्या होते हैं, ये भी हम लोगों ने सीख चुका था। सॉल्यूशन क्या होता है। ओके, और सेकेंड वीडियो लेसन में हम लोगों ने देखा था floating and sinking, कौन-कौन से Substances हैं जो वाटर के सरफेस पे फ्लोट करते हैं, कौन-कौन से Substances हैं जो सिंक करते हैं। ओके, ये सब हम लोग सेकेंड वीडियो लेसन में देख लिए थे। ये थर्ड वीडियो लेसन है और इसमें हम लोग आज सीखेंगे physical states of water. Okay, ये देखिए टॉपिक अपना आ चुका है physical States of water. तो आइए हम लोग देखेंगे और लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे और समझेंगे क्या कुछ कहा गया है। ओके, तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। Water mainly exist in the liquid form but it can be change into its vapour और solid forms. This is done by changing its temperature. Okay, हम लोग सब जानते हैं कि वाटर जो है ना मेनली लिक्विड फॉर्म में ही रहता है और वाटर के लिक्विड फॉर्म का हम लोग बहुत ज़्यादा यूज करते हैं for drinking, okay, for washing, for bathing, for cooking. बहुत सारे यूजेज हैं वाटर के लिक्विड फॉर्म के। और इसको हम चाहें तो किसमें चेंज कर सकते हैं, वेपर फॉर्म में चेंज कर सकते हैं और इसको सॉलिड फॉर्म में भी चेंज किया जा सकता है। बट ये सब होगा कैसे, तो ये सब होगा चेंज टेम्परेचर में चेंज करके। Okay, this is done by changing its temperature. तो अगर आपसे कोई पूछे कि वाटर जो लिक्विड फॉर्म में है आप उसको अलग फॉर्म में कैसे लेके जाएंगे, हाँ यानी कि वेपर फॉर्म में कैसे लेके जाएंगे या फिर सॉलिड फॉर्म में कैसे लेके जाएंगे, तो हम लोग क्या जवाब देंगे, by changing temperature. Okay, change करेंगे टेम्परेचर में तो उसका स्टेट भी चेंज हो जाएगा। तो आइए यहाँ पे हम देख लें, वाटर का जो लिक्विड फॉर्म है उसको दिखाया गया है, एक ग्लास लिया गया है, ओके, और इसमें से वाटर लिया गया है और लिक्विड फॉर्म ऑफ वाटर देख पा रहे हैं हम लोग। अच्छा चलिए आप लोग बताइए कि वाटर जो अपना है लिक्विड फॉर्म में, इसका जो वाटर सॉलिड फॉर्म है वो क्या कहलाता है, यानी वाटर का सॉलिड फॉर्म क्या कहलाता है, तो आप लोग सब बता सकते हैं क्या, आइस कहलाता है। ओके, और जो इसका गैसियस फॉर्म है वो क्या कहलाता है, वाटर वेपर कहलाता है। ठीक है, ये हम लोग जान गए। आइए हम देखेंगे पहला टॉपिक अपना जो है change of liquid water into water vapour.
Change of liquid water into water vapour. Liquid water को वाटर वेपर में कैसे चेंज करेंगे? तो अभी हम लोगों ने देखा कि अगर स्टेट चेंज करना है तो हमको क्या चेंज करना पड़ेगा? टेम्परेचर चेंज करना पड़ेगा, तभी उसका स्टेट चेंज हो सकता है। ओके, तो let us perform the following activities to learn about the change of liquid water into water vapour. हाँ, लिक्विड वाटर वाटर वेपर में चेंज हो रहा है, इससे रिलेटेड कुछ एक्टिविटीज़ को हम लोग देख लें। तो आइए नेक्स्ट पेज में अपना एक्टिविटी है और ये देखिए एक्टिविटी आ गया है। क्या कहा गया है? Dip a handkerchief in water and then spread it on a wire in the open. पहले तो हैंड कर्चीफ हम लोग लेंगे और उसको वाटर से भिंगा लेंगे। ओके, डिप करेंगे उसमें ताकि वो वेट हो जाए। इसके बाद क्या करना है? Spread it on a wire in the open. एकदम देखिए सेम टू सेम हम लोग को यहाँ पे पिक्चर में दिखाया गया है। पहले हम लोग हैंड कर्चीफ ले लिए, कोई ज़रूरी नहीं है कि हम लोग हैंड कर्चीफ ही लेंगे, घर में एक्टिविटी कर रहे हैं तो हम लोग कोई भी हाँ क्लॉथ पीस को ले सकते हैं। और फिर उसको हम क्या करेंगे ना, वेट करेंगे वाटर के साथ। फिर इस तरह से वायर में हम लोग फैला के रख देंगे और कुछ देर के बाद वो क्या हो जाएगा, ड्राई अप हो जाएगा, यानी सूख जाएगा। जो पानी उसमें रहेगा वो पानी बाहर चला जाएगा। ओके, ये तो हम देख रहे हैं। आ, अब ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए नेक्स्ट लाइन अपना क्या लिखा हुआ है, it will dry out after some time. ये जो है ना ड्राई आउट हो जाएगा। It happens because the water gets evaporated, that is changes into vapour form. Okay, तो ऐसा क्यों हो रहा है ये भी हम लोग समझ गए कि जो वाटर था ना वो वाटर क्या हो रहा है ना, इवापोरेट हो जा रहा है। ओके, इवापोरेट होना मतलब लिक्विड फॉर्म से गैसियस फॉर्म में चला जाना, और ये इवापोरेट होकर के किसमें चेंज हो रहा है, तो गैसियस फॉर्म में यानी कि वेपर फॉर्म में आ रहा है। These water vapours go into the atmosphere. और ये जो वाटर वेपर है ये कहाँ पे चला जा रहा है, तो एटमॉस्फेयर में चला जा रहा है। हम लोग सोचते हैं ना कि वाटर से तो इसको हम लोग भिंगा लिए कपड़ा को, ओके, फिर हम इसको अगर यहाँ स्प्रेड कर देते हैं तो ये वाटर कहाँ चला जाता है, ये तो क्वेश्चन बन रहा है। तो इसका आंसर ये है कि जो वाटर था अपना, ये तो सबसे पहले चेंज होता है किसमें, वेपर फॉर्म में चेंज होता है। ओके, और वेपर फॉर्म में चेंज होने के बाद ये कहाँ चला जाता है, तो ये एटमॉस्फेयर में चला जाता है। तो इसका तो आंसर हम लोग को मिल गया। और ये जो एक्टिविटी है हम लोग हम लोग घर में करते ही है। ओके, जब वॉश करते हैं कपड़ा तो उसको सुखाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, बाहर वायर पे उसको फैला के रख देते हैं। तो ये तो था एक्टिविटी वन। अब दूसरा एक्टिविटी देखिए, इसी से रिलेटेड है। हाँ, wash your hand, wash your hands with water but do not wipe them. Okay, हम लोगों को क्या कहा गया कि wash your hands with water, water से अपने हाथ को आप धोइए, but do not wipe them, लेकिन उसको आप पोछिए मत, उसको ऐसे रहने दीजिए, है ना, टॉवेल से आप हाथ को मत पोछिए।
क्या देखेंगे? After some time, after some time the hands will get dry on their own. कुछ देर के बाद हम लोग क्या देखते हैं ना, hands get dry on their own, hands अपने आप में सूख जाते हैं। Okay, it is because the water changes into its vapour form and gets evaporated. ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि वाटर जो था वो वेपर फॉर्म में आ जा रहा है और इसको हम लोग क्या कह रहे हैं, Evaporation कह रहे हैं, है ना, गेट्स इवापोरेटेड। तो ये भी हम लोग समझ गए कि Evaporation क्या है। और देखिए अपना एक नीचे का जो लाइन है एक्टिविटी के नीचे, यहाँ पे हम लोग को बताया गया है कि Evaporation क्या होता है। तो अगर कोई पूछे कि Evaporation क्या है तो हम लोग क्या जवाब देंगे? Change of a liquid into its vapour form is called evaporation. जब कोई भी लिक्विड, है ना, वेपर फॉर्म में चेंज होता है तो यह जो प्रोसेस है ये क्या कहलाता है अपना, Evaporation कहलाता है। यहाँ पे हम एक्टिविटी में देख रहे हैं कि हैंड्स को वॉश किए और हैंड्स को वॉश करने के उसको फिर ऐसे ही छोड़ दिए, हाँ, टॉवेल के हेल्प से हम लोग उसको पोछेंगे नहीं, हाँ, डू नॉट वाइप, वाइप नहीं करना है। क्या होगा, कुछ देर के बाद हम ये देख पा रहे हैं कि जो मेरा हैंड्स है अपने आप में ड्राई हो जाता है। ओके, तो ये कैसे हुआ, वाटर किसमें चेंज हो गया, वेपर फॉर्म में, और कहाँ चला गया, एटमॉस्फेयर में। तो ये तो था change of water into water vapour. अब दूसरा जो अपना है ये टॉपिक है change of water vapour into liquid water, just opposite है। यहाँ पे वाटर वेपर किसमें चेंज होगा, लिक्विड वाटर में चेंज होगा। तो इसके लिए भी हम लोग एक्टिविटी देखते हैं। और ये सब जो एक्टिविटीज़ दिए हुए हैं ना, ये डे बाय डे यानी कि हम लोग डेली जो एक्टिविटी करते हैं जाने अनजाने, वही सब एक्टिविटी को यहाँ पे सेलेक्ट किया गया है। तो हम लोगों को कोई परेशानी यहाँ पे नहीं होने वाला है। हाँ, let us perform the following activities to learn about, to learn what happens to water vapour when it is cooled. Okay, क्या होता है वाटर वेपर का जब हम लोग इसको कूल करते हैं। कूल करना मतलब ठंडा करना। ओके, तो क्या होगा इसके लिए हम थोड़ा एक्टिविटी को देख लें। क्या कहा गया एक्टिविटी में, नेक्स्ट एक्टिविटी में, take some hot water in a cup and cover it with a saucer. Okay, एक कप लेंगे हम लोग और उसमें से हॉट वाटर लेंगे। तो जब हॉट वाटर रहेगा तो हम वहाँ क्या ऑब्जर्व करेंगे कि वाटर के जो वेपर फॉर्म है ना, वो वहाँ से बाहर निकल रहे होंगे, जैसा कि कप में हम लोग देख पा रहे हैं। ओके, फिर क्या कहा गया है, आ, cover it with a saucer, है ना, सॉसर से हम लोग इसको कवर कर देंगे। After some time lift the saucer, कुछ देर के बाद हम लोग को ढक्कन को हटाना है। क्या देखेंगे हम लोग, हाँ, सॉसर को हटा लिए, प्लेट को हटा लिए। जब प्लेट को हटाएँगे तो हम क्या देखेंगे, you will see tiny droplets on, tiny droplets of water deposited on it. जो सॉसर है उसके नीचे, निचले का भाग में वाटर के छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स, है ना, छोटे-छोटे बूंद हम देखने को, देखने को मिलेगा। ओके, The vapours coming from water, hot water, form liquid water on cooling. तो ऐसा आखिर हो क्यों रहा है, ये हम लोग यहाँ पे ढूँढने का प्रयास कर ले कि जो टैनी ड्रॉपलेट्स सॉसर पे आए वो कहाँ से आए। हाँ, तो इसका आंसर ये होगा कि जो वाटर वेपर था वो वाटर वेपर कहाँ से आ रहा था, तो हॉट वाटर से आ रहा था वाटर वेपर। और ये जो हॉट वाटर से वाटर वेपर आ रहा था, जब सॉसर के कांटेक्ट में आया, ये देखिए सॉसर है ना, प्लेट, तो सॉसर के कांटेक्ट में जब आया तो वो कूल हो गया। ओके, हाँ कूल हो गया। जब ठंडा हो गया तो ठंडा होने के बाद वो किसमें चेंज हो गया, वाटर, लिक्विड वाटर में चेंज हो गया। ओके, लिक्विड वाटर में चेंज हो गया और वही हमको दिख रहा है tiny droplets of water. Okay, तो ये एक्टिविटी भी हम लोग करते हैं। नेक्स्ट एक्टिविटी की बात करेंगे हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे। Take a glass tumbler and put some ice in it. एक ग्लास टम्बलर हम लोग को लेना है और क्या करना है, उसमें से आइस के कुछ पीसेस को रखना है। ये एक्टिविटी बहुत इंटरेस्टिंग है, हम लोग ऑब्जर्व करते हैं और हम लोग को आनंद भी आता है। क्या कहा गया है, take a glass tumbler and put some ice in it. हाँ, आइस के टुकड़े को लेना है ग्लास टम्बलर में। अब अगर ग्लास टम्बलर नहीं है हम लोग के पास तो हम लोग क्या करेंगे, कोई भी कंटेनर ले सकते हैं, स्टील का ग्लास हो, प्लास्टिक का मग हो, उसमें हम ले सकते हैं और है ना, आ, उसमें से आइस के टुकड़े को हम रख देंगे। ओके, क्या कहा गया फिर next, observe it for some time. कुछ देर तक आप इसको ऑब्जर्व कीजिए। वाटर ड्रॉपलेट्स विल अपीयर हाँ on the outer surface of the tumbler. Tumbler के बाहरी सरफेस पे क्या हम देखेंगे, वाटर ड्रॉपलेट्स को देखेंगे। तो है नहीं ये अमेजिंग, वाटर ड्रॉपलेट्स कहाँ से आ गया जी, ये जो टम्बलर है इसके आउटर सरफेस पे हम क्या ऑब्जर्व करेंगे, वाटर ड्रॉपलेट्स को ऑब्जर्व करेंगे। तो ये वाटर ड्रॉपलेट्स आखिर आया कहाँ से, तो इसका आंसर क्या है ये हम ढूँढने का प्रयास करेंगे। देखिए नेक्स्ट लाइन में हमको आंसर मिल जाएगा। आ, ये है water vapours present in the air get cooled on the surface of the tumbler, हाँ, containing ice and change into liquid water. हम लोग सब जानते हैं कि वाटर जो है ना वेपर फॉर्म में एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है। तो जो एटमॉस्फेयर में वाटर वेपर प्रेजेंट है वो किसके कांटेक्ट में आ गया, टम्बलर के आउटर सरफेस के कांटेक्ट में आ जाता है। और चूँकि टम्बलर में आइस भरा पड़ा है तो टम्बलर तो ठंडा रहेगा, तो जो वाटर वेपर इसके सरफेस के कांटेक्ट में आ रहा है वो क्या होगा, कूल्ड हो जाएगा, गेट हाँ कूल्डेड, ठंडा हो जाएगा वाटर वेपर। अब जब वाटर वेपर ठंडा हो गया तो निश्चित रूप से वो किसमें चेंज हो जाएगा, वाटर ड्रॉपलेट्स में चेंज हो जाएँगे। तो ये जो वाटर ड्रॉपलेट्स हम देख रहे हैं टम्बलर के आउटर सरफेस पे, ये कहाँ से आया है, ये एटमॉस्फेयर से आया है। एटमॉस्फेयर में वाटर था वाटर वेपर के रूप में, ओके, और वो जो वाटर वेपर था वो किसमें चेंज हो गया, वाटर लिक्विड फॉर्म में चेंज हो गया और हम लोग को यहाँ पे वाटर ड्रॉपलेट्स देखने को मिल रहा है। ओके, अब यहाँ पे हम लोग एक लाइन को लर्न कर लेंगे। Change of vapour form of a substance into its liquid form on cooling is called condensation. देखिए Condensation क्या है, जब कोई भी सब्सटेंस वेपर फॉर्म में है और वो चेंज होता है किसमें, लिक्विड फॉर्म में कूलिंग करने पर, तो ये जो प्रोसेस है वो क्या कहलाता है अपना, Condensation कहलाता है। ओके, तो हम लोग ये भी जान गए कि Condensation क्या है और Evaporation क्या है। तो Condensation मीन्स वेपर फॉर्म से लिक्विड फॉर्म में आना, और अगर कोई पहले से लिक्विड फॉर्म में है और वो वेपर फॉर्म में जा रहा है तो वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है Evaporation. ओके, इसके बारे में अभी हम लोग ऊपर में पढ़ लिए। नेक्स्ट देखिए, such a process of conversion of water vapour into its liquid form occurs in nature also on a large scale. Okay, can you guess when? हाँ, क्या कहा गया है कि ये जो कन्वर्सन है, कन्वर्सन मतलब क्या हो रहा है, चेंज होना। कौन सा चेंज होना, ये water vapour into its liquid form में। हाँ, तो ये जो कन्वर्सन है वाटर वेपर का लिक्विड फॉर्म में, ये नेचर में हो रहा है लार्ज स्केल पे। ओके, क्या आप बता सकते हैं कब हो रहा है, कहाँ हो रहा है? तो हाँ, हम लोग शॉर्ट में जान लें कि जो वाटर बॉडीज है, जैसे सीज हो गए, ओशियन हो गए, लेक हो गए, वहाँ से वाटर इवापोरेट होते हैं और एटमॉस्फेयर में जाते हैं, क्लाउड बनाते हैं कूल होकर के। ओके, फिर वो क्लाउड्स जब वाटर ड्रॉपलेट्स के रूप में नीचे आते हैं तो उसको हम लोग रेन वाटर कहते हैं। तो ये अपना एक साइकिल बनाता है जिसको हम कहते हैं वाटर साइकिल। हाँ, तो ये वाटर साइकिल के बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए आपको धन्यवाद। Okay, so I hope this video will helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. और हाँ, अगर मेरे चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी हिट कीजिए ताकि आने, आगे आने वाले वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहे। Thanks for watching, have a glorious day ahead.